Hello all and welcome back again in past year question discussion. So हम लोग कर रहे थे 2019 Paper 2 का डिस्कशन और इसमें हम लोगों ने सेक्शन ए देख लिया था। तो सेक्शन ए में हम लोगों ने जितने भी क्वेश्चंस थे उसको देख लिया था। एक आप लोगों में से एक किसी का डाउट था कि क्वेश्चन नंबर 3 के सी में क्या इंट्रोडक्शन होगा। तो देखिए इंट्रोडक्शन काफ़ी सी ईजी सा पार्ट है इसमें कि discuss the rainfall pattern and correlated with spatial distribution of natural vegetation. तो मैंने यहाँ पर आप लोगों को बताया था कि रेनफॉल पैटर्न के बारे में आपको थोड़ा सा लिखना पड़ेगा, साथ ही साथ में मैप इंटीग्रेट कर देना, यही आपका इंट्रोडक्शन है। तो इंट्रोडक्शन के बेसिस पे अगर नहीं समझ में आ रहा है, सिंपली आपको यहाँ पर बताना है कि इंडियन मानसून क्या चीज़ है। सो इंडियन मानसून के बारे में आपको चीज़ें बतानी होंगी और साथ ही साथ में आपको बताना है कि आखिर में जो इंडियन मानसून है वो इंडिया में किस तरीके से ये अरेंज होती है, मतलब किस तरीके से ये चारों ओर इधर से उधर, उधर से इधर आती है। और साथ ही साथ में इंडिया का एक मैप, अ, एक यहाँ पर इंटीग्रेट करके और आपको दिखा देना है कि कहाँ पर कितनी रेनफॉल हो रही है। फिर अल्टीमेटली आप जो है इसको आप रिलेट कर दीजिए कोपेन क्लासिफिकेशन और थॉट माइंड क्लासिफिकेशन के साथ, और फिर जो वेजिटेशन टाइप है यानी वेजिटेशन है उसके बारे में आप बता दीजिए। दैट्स ऑल, क्लियर हो गया। हम लोग आगे मूव करते हैं and, uh, we are going to discuss question number 5 onwards. Question number 5 जो थी वो कंपलसरी क्वेश्चन में था। सो 5 इज कंपलसरी क्वेश्चन, बाकी इसके आगे, uh, जितने क्वेश्चन हैं 6 7 8, इसमें से आप कोई एक भी चूज कर सकते हैं, दो चूज कर सकते हैं। क्लियर। क्वेश्चन नंबर 5 है में देखेंगे, कंपलसरी क्वेश्चन है, सीधी सी बात है, 150 वर्ड्स में आपको सारे ही क्वेश्चन लिखने होंगे। क्वेश्चन है कि present the salient features of west flowing rivers. अब सब लोगों ने पढ़ रखा है वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स के बारे में, जितने भी रिवर्स हैं जैसे कि नर्मदा हो गया या फिर, अ, तापी हो गया, ठीक है, तो ये सब वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं। सो इनके बारे में ऑलरेडी आप लोगों ने पढ़ भी रखा है और इनके फीचर्स के बारे में भी आप लोगों ने पढ़ रखा है कि ये रिवर्स ऐसी हैं जो कि माउंटेन के बीच से होकर के गुजरती हैं। तो फर्स्ट थिंग, सेकेंड एस्चुरी बना रही होती हैं, दीज आर फॉर्मिंग एस्चुरीज। इसके अलावा ये डेल्टा फॉर्म नहीं करती हैं, फॉल्स वगैरह, वाटरफॉल वगैरह बनाती हैं। तो ये सब चीज़ें ऑलरेडी आप लोगों ने पढ़ रखी होंगी और अगर नहीं पढ़ी हैं या फिर कॉन्फिडेंस नहीं है, I would recommend you to go through with the Majid Hussain book. Majid Hussain book में प्रॉपरली इसके सेलिएंट फीचर्स के बारे में सेपरेट एक सेक्शन दिया है जहां पर आप इसको पढ़ के इसकी चीज़ों को ले सकते हैं। यहाँ पर स्ट्रक्चर क्या हो सकता है, structure can be like this. आप इंट्रोडक्शन जब आप लिखेंगे तो इंट्रोडक्शन में आपको इंडिया की जो रिवर सिस्टम है उसके बारे में बताना है और ऑब्वियसली ये जो रिवर सिस्टम होगा यहाँ पर आप बताएंगे जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप होते हैं, जैसे रेडियल टाइप हो गया या लीनियर टाइप हो गया या और भी जितने भी तरीके के टाइप्स होते हैं उनके बारे में आप बताएंगे। And, uh, you will present a map, एक इंडिया का मैप लगाएंगे और यहाँ पर रिवर को आप शो कर देंगे, जितनी भी रिवर्स हैं, eastern flowing and western flowing दोनों को आप शो कर देंगे। Uh, मेरी सजेशन है कि जब भी आप वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स को दिखाइए तो आप, uh, दूसरे कलर से दिखा दीजिए, जैसे कि अगर आप ब्लू से दिखा रहे हैं तो ईस्टर्न फ्लोइंग को, uh, ब्लैक से दिखा दीजिए। सो इससे क्या होगा, एक, uh, एक डिफरेंस हो जाएगा कि हाँ these rivers are west flowing rivers और जो ब्लैक वाली या दूसरे कलर वाली होंगी वो ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स हो जाएंगी। तो एक क्लियर डिपिक्शन हो जाएगा एंड, uh, ईजिली ये की भी जा सकती है because, uh, in the examination, uh, यहाँ पर उतना टाइम नहीं होता है, लेकिन हाँ you, at least you can change your pen, so that is the thing. और अल्टीमेटली फिर आप सीधे मेन बॉडी पे आ जाइए और मेन बॉडी पे फिर आप यही जो, uh, मतलब, uh, इसकी जो salient features of the west flowing rivers है उसको लिखिए। दैट्स ऑल, कंप्लीट हो गया आपका क्वेश्चन। छोटा क्वेश्चन है, ज़्यादा बड़ा लिखना भी है, 150 वर्ड में लिखना है, इजीली डील किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है कि problems of wild life conservation and management in India. Again very easy question and, um, again आप इसको 150 वर्ड्स में ही लिखेंगे। तो देखिए इसमें भी सिंपल पार्ट है। इंट्रोडक्शन में आप सीधे-सीधे इंडिया की बायोडाइवर्सिटी के बारे में बात कर देंगे, तो बायोडाइवर्सिटी ऑफ इंडिया, ठीक है। इसके अलावा आप यहाँ पर कुछ, मैं ये कहूँगा कि आप एक इंडिया का मैप ड्रॉ करके वाइल्ड लाइफ को दिखा सकते हैं कि इंडिया में किस तरीके की वाइल्ड लाइफ कहाँ पे है। शॉर्टकट के तौर पर यहाँ पर जितने भी स्टेट एनिमल्स वगैरह हैं उनको आप दिखा दीजिए हर एक स्टेट के पास में। एक तो ये चीज़, दूसरा कुछ व-, अ, बायोडाइवर्सिटी, अ, एरियाज़ के बारे में बता दीजिए, जैसे कि आपका राजस्थान वाला एरिया हो गया या गुजरात वाला एरिया हो गया या नीलगिरी का रीजन वगैरह हो गया, ठीक है, और नॉर्थ ईस्ट हो गया, हिमालयन बेल्ट वगैरह हो गया, ये बना सकते हैं। इसके अलावा बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट भी इसी में दिखा दीजिए, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट। कलर चेंज कर दीजिएगा पेन का, दैट्स ऑल। बाकी इन चीज़ों को आप एक सिंगल मैप में आप दिखा दीजिए, काम आपका हो जाएगा, ठीक है। तो आपने बायोडाइवर्सिटी वगैरह को दिखा दिया, इससे क्या है, एक फ्लो मिल गया कि इंडिया में बायोडाइवर्सिटी अच्छी खासी है। साथ ही साथ में आपने ये भी दिखा दिया there is a threat on the biodiversity, क्योंकि आपने हॉटस्पॉट भी बना दिया है। सो, इस थ्रेट के कारण से आप एक और काम कर सकते हैं, एक बायोडाइवर्सिटी थ्रेट को लेते हुए you can draw a flow chart कि what kind of, uh, threat is there in the, um, Indian biodiversity. अब इस थ्रेट के बेसिस पे आप लगा सकते हैं कि as part of the solution we need to conserve the biodiversity and, uh, for that we should have some policies like wild life conservation policy 1972।
ठीक है, वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन एक्ट है ना, तो उसके बेसिस पे आप जो है ये बना सकते हैं, डब्ल्यू सी ए 1972 ये बना सकते हैं। इसके अलावा बायोडाइवर्सिटी के लिए we have some other laws also, जैसे बायोडाइवर्सिटी एक्ट, अ, 2002 हो गया। तो ये हमारे पास कुछ लॉज भी हैं। फॉर that अगेन जो है हमें वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के लिए, अ, जब भी हम वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन करेंगे तो we will face some problems also. तो ये प्रॉब्लम्स के बेसिस पे आप मेन बॉडी पर अब आ जाएँगे। सो ये जितनी भी चीज़ें बताई गई हैं ये केवल और केवल सरफेशियली आपको लिखना है, 30 से 40 वर्ड में आपको इसको कंप्लीट कर देना है और मेन मुद्दे पे आ जाएँगे, प्रॉब्लम्स के बारे में बता देंगे वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के बारे में, और जितने भी प्रॉब्लम्स हैं again these are very easy problems और ईजिली आप इसे कोट भी कर सकते हैं। इस प्रॉब्लम के as part of the solution जो भी चीज़ें आप लिखेंगे वो एक तरीके से मैनेजमेंट हो गया, तो मैनेजमेंट ऑफ वाइल्ड लाइफ ये भी एक तरीके से यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, प्रॉब्लम के तौर पे ज़्यादा कुछ खास नहीं है, सीधे सीधे रिहैबिलिटेशन जो भी रिहैब कराया जाता है उसमें अगेन जो जानवर होते हैं वो अपने आप को कंफर्टेबल नहीं फील कर पाते हैं। एक तो ये लॉस ऑफ देयर हैबिटाट हो जाते हैं, जिसके कारण से कई सारे जानवर तो ऐसे होते हैं जो कि लोकेट ही नहीं हो पाते हैं, तो उनको भी कंजर्व करना अपने आप में एक फाइटर चीज़ हो जाती है। बाकी इसके अलावा कंजर्वेशन के लिए आप ये बोल सकते हैं कि जो भी आर्टिफिशियल एरिया बनाया गया है that artificial area is again, uh, it is not actually related with the, uh, real forest like environment, जिसके कारण से भी एक प्रॉब्लम हो जाती है। ठीक है, तो ये वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन की कुछ कुछ चीज़ें जो हैं वो आप इजीली ड्रॉ कर सकते हैं, क्लाइमेट इफेक्ट भी दिखा सकते हैं। बाकी अगेन माजिद हुसैन में सेम इसी तरीके से पूरी ही चीज़ें एक, अ, पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस किया गया है, सो वहाँ से आप जा सकते हैं। देखिए माजिद हुसैन और Khullar, two books are very important for your paper number 2। बस Majid Hussain I would, uh, prefer, uh, for you to read. इसके अलावा अगर माजिद हुसैन में आप इस Paper 1 के कंसेप्ट को इंटीग्रेट कर सकते हैं, अगर कर पा रहे हैं, देन माजिद हुसैन ही एकमात्र ऐसी बुक है जो कि आप फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा कोई बुक आप फॉलो मत करिए, word to word, chapter to chapter, page by page आप केवल और केवल माजिद हुसैन को ही पढ़ लीजिए। आपके सारे आंसर, सारे क्वेश्चन सब कुछ वहीं से सॉल्व हो जाएँगे। लेकिन Paper 1 की चीज़ों को बस आप इंटीग्रेट करना सीख लीजिए, then only single book sufficient for the examination. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। Correlate the price of land, this is the price of land, vertical growth of cities and growth of slum in large cities of India. तो ये चीज़ है आपकी क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन है। देखिए अब देखिए यहाँ पर जो वर्टिकल ग्रोथ है वो दो तरीके से आप लिख सकते हैं, वर्टिकल ग्रोथ। ठीक है, वन बाय वन करके हम लोग चीज़ों को देखेंगे because there are three things that need to be discussed in the answer. पहली चीज़ है प्राइस ऑफ लैंड, दूसरी चीज़ है वर्टिकल ग्रोथ ऑफ सिटी, तीसरी चीज़ है ग्रोथ ऑफ स्लम्स। ठीक है, इन तीनों को आपस में लिंक करना है। अब देखिए वर्टिकल ग्रोथ को सबसे पहले हम लोग ओपन करते हैं because this is the thing that, uh, That is very general thing. और बाकी जो चीज़ें हैं उसको हम लोग क्योंकि इकोनॉमिक्स में और ये चीज़ जो है वो सेटलमेंट की आती है, तो ये दोनों ऐसे टॉपिक हैं जिनको डायरेक्टली ओपन कर पाना थोड़ा सा टफ होगा, लेकिन इस वर्टिकल ग्रोथ ऑफ सिटी को हम लोग ओपन कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास कई सारे क्लासिफिकेशंस हैं जो कि सिटी को क्लासीफाई करते हैं। अब वर्टिकल ग्रोथ में अगेन हमारे पास दो तरीके के चीज़ें आ जाएंगी। एक आ जाएगी जहाँ पर मेट्रोपोलिस, मेगालोपोलिस और इस तरीके से जो हमारी क्लासिफिकेशन है, तो यहाँ पर क्लासिफिकेशन ऑफ सिटी आ गया, this is classification of cities, ठीक है। And these cities are obviously based on population, population के बेसिस पे डिवीज़न किया जाता है। और ये डिवीज़न ऑब्वियसली वर्टिकल ग्रोथ में ही आएगा क्योंकि छोटी फिर बड़ी फिर बड़ी फिर उससे बड़ी, इस तरीके से क्लासिफिकेशन है। क्लासिफिकेशन आप लोगों ने पढ़ रखा होगा, there are four type of classification, जिसमें टेक्नोलॉजी के बेसिस पे, पॉपुलेशन के बेसिस पे डिवाइड किया गया है, ठीक है। बाकी इसके अलावा जो वर्टिकल ग्रोथ हो सकती है वो हो सकती है जैसे सब अर्ब, रूर्बन फ्रिंज, ठीक है, रूर्बन फ्रिंज हो गया, एंड then फिर उसके बाद से urban sprawl, this is urban sprawl, ठीक है, और फिर अल्टीमेटली कॉनर्बेशन, कॉनर्बेशंस। तो ये भी एक तरीके से जो है वो वर्टिकल ग्रोथ ही एक तरीके से है, क्योंकि यहाँ पर भी चीज़ें जो है वो धीरे-धीरे आगे बढ़ रही हैं। अब देखिए दोनों ही चीज़ों में अगर आप दोनों ही तरीके के वर्टिकल ग्रोथ को देखेंगे तो दोनों ही चीज़ों में आपको क्लासिफिकेशन देखने को मिलेगा। अब चीज़ों को आप लिंक करना शुरू कर दीजिए। इसमें कैसे लिंक करेंगे, देखिए जितने भी इस तरीके से डेवलपमेंट्स हो रही हैं ये सारी डेवलपमेंट कहीं ना कहीं इकोनॉमिक, इकोनॉमिक रीज़न के कारण से होती हैं। और इस इकोनॉमिक रीज़न में सीधी सी बात है जो विलेज एरिया है वो धीरे-धीरे क्या है कि अर्बन एरिया में कन्वर्ट हो रहा है, और इस वजह से विलेज की जो पॉपुलेशन है वो भी माइग्रेट करके अर्बन एरिया में आएगी और अल्टीमेटली ग्रोथ ऑफ स्लम्स हो जाएंगी। तो ग्रोथ ऑफ स्लम्स, तो यहाँ पर आपने लिंक कर दिया वर्टिकल ग्रोथ को इस ग्रोथ ऑफ स्लम के थ्रू। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये होता है कि प्राइस ऑफ लैंड को कैसे हम रिलेट करें। देखिए प्राइस ऑफ लैंड को अगेन आप रिलेट कर सकते हैं and, uh, this is related with obviously location model theories. तो लोकेशन मॉडल जो हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है अपने सिस्टम्स एनालिसिस क्यूआर फेज के दौरान में, तीन थ्योरीज थी। क्रिस्टॉलर की थ्योरी थी, दिस वाज क्रिस्टॉलर्स सीपीटी, दूसरी वेबर का मॉडल हो गया, और तीसरी है वॉन थ्यूनन का मॉडल। अब देखिए जो वॉन थ्यूनन और वेबर है यहाँ पर किसी काम के नहीं होंगे, क्रिस्टॉलर का मॉडल ही केवल और केवल काम आएगा क्योंकि ये सेटलमेंट से रिलेटेड है, सेंट्रल प्लेस थ्योरी।
और इस तरीके से ये जो सेंट्रल प्लेस थ्योरी आप यहाँ पर बताएंगे कि जो भी सेंट्रलिटी, जो भी रेंज और जो भी थ्रेशोल्ड वगैरह सारे के सारे कंसेप्ट को आप इंटीग्रेट करके लेकर के आइए। ऑब्वियसली आप सीपीटी की थ्योरी को डिस्कस नहीं करेंगे, आप केवल और केवल जो फिलॉसफी बिहाइंड दिस थ्योरी है, क्रिस्टॉलर का जो मॉडल जिस पर बेस्ड है, केवल उसको लेकर के आएंगे और इससे रिलेट कर देंगे इस सिटी के डेवलपमेंट के बेसिस पर। क्लियर हो गया क्या चीज़ है? तो इस तरीके से जो सीपीटी मॉडल है और ये जिसके बेसिस पे आप जो है प्राइस ऑफ लैंड को लेते आएंगे और बाकी डेवलपमेंट और ग्रोथ ऑफ द सिटीज़ के बारे में तो हम लोगों ने बातें ही कर लिया। सो ये हो गया क्वेश्चन का आंसर। तो हम लोगों ने डिसीफर कर लिया कि आंसर कैसे क्या हो सकता है, कंटेंट क्या होगा। अब स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए? स्ट्रक्चर भी सिंपल है, सीधे सीधे इंट्रोडक्शन के बेसिस पे आप ये लिख देंगे कि जो अर्बन सिटीज़ हैं, अर्बन सिटीज़ आर एक तरीके से ये कह सकते हैं these are location of economic एक तरीके से इंडस्ट्रीज़ या फिर economic activities, and because of that people are continuously migrating into the urban areas in search of employment और economic activities, and uh, this ultimately led to the growth of the cities as well as growth of slums. ठीक है, because of this demand and supply mismatch there is always a fluctuation in the price of the land which can also be seen in terms of model of Christaller's. ठीक है, फिर अल्टीमेटली आप चीज़ों को दिखना शुरू कर दीजिए। क्लियर, इजी पार्ट है, ज़्यादा कुछ खास नहीं था, बस ये रिलेट करना था चीज़ों को, और अगेन 150 वर्ड में ही केवल लिखना है तो इजीली यू कैन राइट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ पर है importance of the footloose industries, दूसरा बैकवर्ड रीजन। अब देखिए अगेन यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये एक तरीके से इंडस्ट्रियल geography हो गई, सो ये इंडस्ट्रीज़ के बारे में हो गया। इंडस्ट्रीज़ में आप लोगों ने फुट लूज के बारे में ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। फुट लूज का मतलब यही होता है जिसके लिए किसी रॉ मटेरियल और इन सब की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सो ये सब की ज़रूरत नहीं है, केवल और केवल इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है, इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत है and more importantly skill workforce की ज़रूरत है। सो ये कहीं पर भी खुल सकता है, कहीं पर भी इस इंडस्ट्री को ओपन किया जा सकता है, इसीलिए फुट लूज बोला जाता है। तो जितनी भी सर्विस ओरिएंटेड इंडस्ट्रीज़ हैं, जैसे कि जितने भी बी पी ओज होते हैं, ठीक है, बिजनेस प्रोसेसिंग यूनिट्स होती हैं, या फिर कॉल सेंटर्स वगैरह जैसे हो गए, या फिर जितने भी एक तरीके से एग्जामिनेशन सेंटर वगैरह हो जाते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो एक तरीके से फुट लूज इंडस्ट्री के अंडर में आ जाते हैं। जितने भी सॉफ्टवेयर इंडस्ट्रीज़ हैं, ये सारी की सारी फुट लूज इंडस्ट्री हैं। ये क्लियर है।
बैकवर्ड रीजन के बारे में आपको पता है कि this is balance regional development के अंतर्गत, बैलेंस्ड रीजनल डेवलपमेंट के अंतर्गत ये एक कंसेप्ट है जहाँ पर बैकवर्ड रीजन है। अब बैकवर्ड रीजन का आपको कराना है डेवलपमेंट। तो डेवलपमेंट कराने के लिए क्या चीज़ें चाहिए? अब भाई सीधी सी बात है कि जो बैकवर्ड रीजन है उसके आपको प्रॉब्लम्स पता होने चाहिए बैकवर्ड रीजन के। तो बैकवर्ड रीजन के प्रॉब्लम क्या है? सीधी सी बात है, यहाँ पर इकोनॉमिक एक्टिविटी बेहतर तरीके से नहीं होती है, इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी पुअर है, इसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी वगैरह जो है वो बहुत पुअर है, ठीक है। इसके अलावा इंडस्ट्रियल जो सेटअप है यहाँ पर कुछ खास नहीं है, इस वजह से ये बैकवर्ड रीजन बना हुआ है। एम्प्लॉयमेंट कुछ खास है नहीं, इलिटरेसी वगैरह बहुत ज़्यादा है, इलिटरेसी, ठीक है। इसके अलावा सोशल जो मेजर्स हैं लाइक हेल्थ हो गई, ये सब भी काफ़ी पुअर अवस्था में है। तो इस तरीके से आप इस बैकवर्ड रीजन के बारे में सारी चीज़ें जान गए हैं। अब आपको रिलेट करना है कि कैसे ये काम किया जा सकता है, इसको रिलेट करना है एंड बैकवर्ड रीजन को आपको डेवलप करना है। तो इसको आपको डेवलप करना है और यहाँ पर आपको फुटलूज इंडस्ट्रीज है। व्हाट विल यू डू और क्या-क्या कंसेप्ट आप यहाँ पर लेकर के आ सकते हैं। देखिए, जो भी फुटलूज इंडस्ट्रीज होंगी, अगर इसका हम डेवलपमेंट किसी एक ऐसे रीजन में कर दें जो कि एक तरीके से बैकवर्ड रीजन है, तो वहाँ पर न्यू सेंट्रलिटी क्रिएट कर दी जाएगी। And this centrality is related with obviously what, primate city concept. तो यहाँ पर एक सेकेंड, देयर इज ओके। तो यहाँ पर जो है, जो प्राइमेट सिटी का कंसेप्ट है वो नई प्राइमेट सिटी निकल करके आ जाएगी। मार्क जेफरसन की जो थ्योरी है उसको आप फटाफट लिख दीजिए। दूसरा, central business district CBD concept को लिख दीजिए। इसके अलावा फ्रीडमैन की जो कंसेप्ट है, फ्रीडमैन का core periphery, this is core periphery, कि एक तरीके से जब कोर में, अम, फुट लूज इंडस्ट्रीज आ जाएँगी तो इससे रिलेटेड छोटी-छोटी और भी इंडस्ट्रीज पेरीफेरी में डेवलप हो जाएँगी और अल्टीमेटली ये बैकवर्ड रीजन, मतलब जो बैकवर्ड रीजन है वो डेवलपमेंट हो जाएगा। एक तो ये, इसके अलावा गुन्नार मिडल के भी कंसेप्ट को लिख सकते हैं आप, ठीक है, दिस इज एम है, मिडल के कंसेप्ट को भी आप लिख सकते हैं कि ये भी जो है क्यूमुलेटिव कॉजेशन थ्योरी के बेसिस पे अल्टीमेटली एरिया का डेवलपमेंट हो जाएगा। And this will be linked to this backward region या फिर बैलेंस रीजनल डेवलपमेंट को लिंक कर दीजिए। तो कंटेंट आपके पास आ गया, थ्योरीज आपके पास आ गई एंड मोर इंपॉर्टेंटली geography आपके पास आ गई है। स्ट्रक्चर भी इजीली आप लोड कर सकते हैं यहाँ पर। स्ट्रक्चर यहाँ पर बता दीजिए, सबसे पहले आप केवल और केवल जो एक सेकेंड, या केवल और केवल यहाँ पर आप ये बता दीजिए बैकवर्ड रीजन की क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं, मतलब कि ये जो हम लोगों ने डिस्कस किया this will become introduction of this question, और इस इंट्रोडक्शन के बेसिस पे फिर आप इस रिलेट कर दीजिए इसे फुटलूज इंडस्ट्रीज के बेसिस पे, और फिर जो साइकिल हम लोगों ने बनाई हुई है ये first thing and then ultimately this thing, ये आपका आंसर बन जाएगा। 150 वर्ड में इसको भी लिखना है, इजीली डील किया जा सकता है। कंटेंट मैंने आपको बता दिया, स्ट्रक्चर बता दिया, you just have to write, ठीक है। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है problems of glacial lake outburst flood in India. देखिए ये क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो 2019 में, इनफैक्ट 2018 टू 19 में काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में बना था। ना सिर्फ केवल और केवल न्यूज़ में बल्कि मैगजीन्स में भी इसके आर्टिकल्स आए हुए थे। और मैं कहता हूं कि अगर आप नहीं भी पढ़े हैं, easily you can still decipher the question. कैसे डेसिफर कर सकते हैं, देखिए ग्लेशियल लेक है, आपको पता है ग्लेशियल लेक्स के बारे में, तो ग्लेशियल लैंडफॉर्म भी अगर आप पढ़े होंगे तो भी आपको पता चल गया कि ग्लेशियल में क्या-क्या चीज़ें होती हैं। यहाँ पर मोर इंपॉर्टेंटली एक टर्म होता है जिसे हम लोग बोलते हैं मोरेन्स। ये मोरेन आपका सारा का सारा एक तरीके से कीवर्ड लेते आया। आउटबर्स्ट फ्लड का मतलब आउटबर्स्ट में आप ये बोल सकते हैं एक तरीके से कि मास इरोजन हो रही है, तो this is mass erosion एक तरीके से। एंड अल्टीमेटली जो फ्लड है, फ्लड के बारे में तो आपको पता ही है कि हाई वॉल्यूम ऑफ जो भी चीज़, high volume of dot dot dot. अब जैसे यहाँ पर क्या है, ग्लेशियल है, तो आप यहाँ पर लिख दीजिए मोरेन्स या फिर ग्लेशियल मटेरियल। मोरेन्स जो है वो कीवर्ड हो जाएगा एक तरीके से। अब आपको चीज़ें समझ में आ गई कि जिस तरीके से फ्लड में जो कि पानी होता है, फ्लड में पानी हो जाता है, यहाँ पर इस आउटबर्स्ट फ्लड का मतलब हो गया जहाँ पर ग्लेशियल फॉर्मेट में फ्लडिंग होगी। अब ये ऑब्वियस ही बात है, कहाँ पर होगा, ऐसे रीजन में होगा जहाँ पर खतरनाक तरीके से ग्लेशियल्स होती हैं। अब आपको ये पता है कि suppose this is our land, ठीक है, इसके ऊपर में ये आपकी जो है वो बर्फ़ ढकी हुई है, ये आपका बर्फ़ है। अब आपको पता है कहीं ना कहीं एक क्रैक आएगा, कुछ ना कुछ जनरेट होगा, जिसके कारण से बीच में एक बर्गश्रंड क्रिएट हो जाएगी। तो ये जो है वो बर्गश्रंड क्रिएट हो जाएगी और यहीं से फिर एवलांच जनरेट हो सकता है। And this avalanche can ultimately lead to outburst flood. Clear? ये जो मैंने आपको बताया यहाँ पर साइड में, this is introduction of the question कि आखिर में ये जो आउटबर्स्ट है वो कैसे आ सकती है। So you just have to draw this figure.
Along with that you just have to link these avalanche and ultimately the outburst flood. कोशिश ये करनी है कि ये जो की टर्म्स यहाँ पर लिखे गए हैं वो आप इजीली इंटीग्रेट कर सकें। क्लियर? अब हम लोग आ जाते हैं मेन मुद्दे पे। अब यहाँ पर जैसे आपने इंट्रोडक्शन लिख दिया, अब आप इसमें आ जाइए मेन प्रॉब्लम्स पे। तो प्रॉब्लम देखिए अगेन बहुत इजीली आप लिख सकते हैं। अगर आपको फ्लड की भी प्रॉब्लम पता होगी तो यहाँ पर आप ग्लेशियल के कारण से फ्लड भी बता सकते हैं। तो जितनी भी फ्लड की प्रॉब्लम है, अब जैसे फ्लड में आप क्या करते हैं कि भाई अचानक से high volume of the water आ जाता है जिसके कारण से ड्रेनेज प्रॉब्लम आ जाती है। अब यहाँ पर भी यही ड्रेनेज प्रॉब्लम होगी, लेकिन ड्रेनेज प्रॉब्लम ऑफ ग्लेशियल हो जाएगा। अब ग्लेशियल के कारण से हो जाएगा तो सीधी सी बात है एरिया जो है वो एक तरीके से प्लीस्टोसीन आइस एज वाला इलाका हो जाएगा, हैबिटेबल नहीं रह जाएगा। दूसरा प्रॉब्लम, फ्लड के कारण से जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर होंगे वो खराब हो जाते हैं, तो यहाँ पर भी तो खराब हो जाएगा। तीसरी चीज़, फ्लड के कारण से क्या होती है कि जो लैंड है उसके ऊपर में एक्स्ट्रा प्रेशर, एक्स्ट्रा फोर्स पड़ता है, जिसके कारण से सब्सिडेंस हो सकता है। तो यहाँ पर भी सब्सिडेंस हो सकता है। This subsidence can lead to earthquake, तो यहाँ पर भी अर्थक्वेक लीड कर सकता है। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट और क्या लिख सकते हैं आप, चीज़ों को और क्या बना सकते हैं। अगर मान लेते हैं कहीं पर कोई माइनिंग वर्क हो रहा होगा तो वहाँ पर कोई भी हजार्ड हो सकती है, कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है, कोई भी एक्सप्लोजन हो सकता है। नेक्स्ट, और कुछ नहीं होगा तो लैंडस्लाइड हो सकती है। This is landslide condition again, ठीक है। तो प्रॉब्लम्स बहुत सारे हैं, उस प्रॉब्लम को केवल और केवल आपको एक बार लोकेट करना है। इसके अलावा जो भी सिटी प्लानिंग वगैरह थी वो सिटी प्लानिंग भी आपकी डिस्टर्ब हो सकती है, वहाँ पर भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आप जान रहे हैं, you just have to click that part, ठीक है, और अल्टीमेटली आप चीज़ों को लिख लेंगे। तो बस यही काम करना है, यही चीज़ें लिखनी है, दैट्स ऑल। क्वेश्चन ईजी था, बस क्या है कि थोड़ी सी टर्म में हो सकता है कि, अ, नया टर्म हो इसलिए थोड़े से डिस्टर्ब हो सकते हैं। तो देखिए optional के पेपर में ये मान के चलिएगा कि आपको इस तरीके के क्वेश्चन से काउंटर करना पड़ेगा, ठीक है। और वहाँ पर कुछ नहीं करना है आपको, बस चीज़ों को डेसिफर करिए, ब्रेक करिए और फिर अल्टीमेटली चीज़ों को रिलेट करिए। तो breaking, relating and writing, that is the key for answer writing, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, अच्छा फिफ्थ क्वेश्चन खत्म हो गया, अ, या नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है सिक्स नंबर, सिक्स का ए। यहाँ पर है intra basin linkage of river are, तो जो अंडरलाइन किया गया है दिस इज द कीवर्ड, इसी वजह से अंडरलाइन किया गया है। More feasible economically, socially and ecologically. Example के साथ बताना है इंडिया का केस लेकर के, ठीक है।
अब देखिए आप लोगों ने पढ़ा हुआ है रिवर इंटरलिंकिंग, ठीक है, रिवर इंटरलिंकिंग। लेकिन देखिए इस रिवर इंटरलिंकिंग में कई सारी प्रॉब्लम्स होती हैं जिसको कि ऑलरेडी आप लोगों ने पढ़ रखा है। कई सारे जो क्रिटिक्स हैं उन्होंने क्रिटिसाइज भी किया है रिवर इंटरलिंकिंग नहीं करनी चाहिए क्योंकि इससे बहुत सारे डिजास्टर्स आ सकते हैं, प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, कई सारी चीज़ें हो सकती हैं, लैंडस्लाइड हो सकता है, अर्थक्वेक आ सकती है, रिहेबिलिटेशन करने में दिक्कत आ सकती है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, इकोलॉजिकल, इन्वायरमेंटल, सोशल, हर तरीके की प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। तो क्या किया जाए? तो यहाँ पर as part of the solution ये बताया गया था कि हमें रिवर इंटरलिंकिंग नहीं करना चाहिए, रिवर के जो बेसिन है, मतलब एक ही रिवर का जो अलग-अलग ट्रिब्यूटरीज होते हैं उनके जो बेसिन्स होते हैं उसको इंटरलिंक करना चाहिए। And this is the question, यही क्वेश्चन है, intra basin linkage of river. किसी एक रिवर का जो कई सारे बेसिन्स होते हैं, जैसे गंगा का ही देख लीजिए, इट हैज सेवरल ट्रिब्यूटरीज और उसके अपनी एक बेसिन होती है, उसका अपना एक मुहाना होता है और उसके बेसिस पे ही चीज़ों को लिंक कर दिया जाता है, जैसे केन बेतवा लिंक ही किया गया है। सो ये लिंकिंग अगर आप करेंगे तो this will be sustainable and this will be एक तरीके से एक सस्टेनेबल इशू भी बन जाता है और साथ ही साथ में प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी निकल जाता है। यही चीज़ आपको लेकर के आना है। तो सबसे पहले आपको स्ट्रक्चर में क्या लिखेंगे, स्ट्रक्चर यहाँ पर क्या होगा, इंट्रोडक्शन में पहले आप ये बताएंगे what exactly is the importance of this intra basin linkage of rivers. तो जो इंट्रा बेसिन लिंकेज है उसको आप बताएंगे कि किस तरीके से ये एक इम्प्रूवमेंट है ओवर रिवर इंटरलिंकिंग और कैसे ये सस्टेनेबल तरीका है, ठीक। फिर आप लिंक कर देंगे इसे, अब आ जाएंगे मेन बॉडी पे ऑब्वियसली। अब आप इसे लिंक कर देंगे, कुछ प्रोजेक्ट्स के नाम अगर आपको याद हैं तो आप लिख सकते हैं प्रोजेक्ट का नाम, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में बने भी रहते हैं तो आप इसको ईजिली लिंक भी कर सकते हैं, ठीक है। इन प्रोजेक्ट को लिंक कर दीजिए। लिंक करने के बाद अब आ जाइए इसमें कि इसके इम्पैक्ट्स क्या हैं या आफ्टर इफ़ेक्ट्स क्या हैं। आफ्टर इफ़ेक्ट्स, अब इसके आफ्टर इफ़ेक्ट्स देखिए कई सारे हो सकते हैं अलग-अलग डिमेंशन में, जैसे इकोनॉमिकली क्या पॉसिबल है, सोशली क्या पॉसिबल है, एंड फिर उसके बाद से क्या है, इकोलॉजिकली क्या पॉसिबल है। इकोलॉजिकली यहाँ पर देखिए तीनों ही टर्म काफ़ी इजी पार्ट में आ जाते हैं। अब जैसे इकोलॉजिकली में आपको क्या है, यहाँ पर इन्वायरमेंट के बारे में बात करना है, जो भी वहाँ की वाइल्ड लाइफ, फ्लोरा फाउना है, जो भी चीज़ें हैं उसके बारे में बताना है। अब जैसे यहाँ पर केन बेतवा में ही पन्ना का नाम बहुत ज़्यादा आया था कि यहाँ पर जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसे काटना पड़ेगा, छोटा करना पड़ेगा, बीच से रिवर गुजर जाएगी, हो सकता है कि, अ, जो बायोडाइवर्सिटी है उसको लॉस हो। तो ये सारी जो चीज़ें हैं उसके बारे में आप यहाँ पर लिख देंगे कि इससे अगर हम लोग इंट्रा बेसिन लिंकेज करेंगे तो फर्स्ट थिंग बायोडाइवर्सिटी को लॉस नहीं होगा। दूसरी चीज़, यहाँ पर एक तरीके से इकोटोन बनते जाएंगे और उस इकोटोन के कारण से हमें हो सकता है कि और ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी इंक्रीज देखने को मिल जाए, which is obviously healthier for our ecological system. तीसरी चीज़, जो भी वाइल्ड लाइफ हमारे पास ऑलरेडी प्रेजेंट है उनको किसी प्रकार का थ्रेट नहीं रहेगा, रिलोकेट नहीं करना पड़ेगा और मोर इम्पॉर्टेंटली जो हमारे पास already existing wild life sanctuaries है वो डिस्टर्ब नहीं होंगे। That is the more important thing. तो तीन पॉइंट ऑलरेडी आपके हो गए। चौथा पॉइंट अल्टीमेटली आप ये बोल सकते हैं कि this is a more sustainable way to protect ecological and environmental, uh, diversity of our country. तो एक पॉइंट तो हमेशा सदाबहार है, हर समय आप लिख सकते हैं। सोशल में आ जाएंगे तो सोशल में क्या होते हैं? सोशल में होते हैं जो भी वहाँ कर, वहाँ के इंडिजिनस पीपल हैं। तो इंडिजिनस पीपल हैं तो सीधी सी बात है, अगर मान लेते हैं कि इंट्रा बेसिन आप करेंगे तो कभी भी फ्लड का खर-, खतरा नहीं रहेगा। इसके अलावा वाटर अवेलेबिलिटी हो जाएगी इंडिजिनस पीपल को। तीसरा, कभी भी किसी भी प्रकार के अर्थक्वेक टाइप के डिजास्टर आने की संभावना बहुत ही कम रहेगी, इवन इंट्रा बेसिन लिंकेज के कारण से तो नहीं ही रहेगी। चौथी चीज़, कभी भी सब्सिडेंस का खतरा नहीं रहेगा। पांचवी चीज़, इनको वाटर अगर अवेलेबिलिटी हो जाएगी देन इसकी जो भी मतलब वाटर स्केर्स रीजन है तो ऑब्वियसली ये इनके लिए अच्छा हो जाएगा, वाटर की अवेलेबिलिटी हो जाएगी। फिर उसके बाद से, अ, वाटर के अवेलेबिलिटी के कारण से इनको पीने का पानी और जितनी भी रे-, अ, हाउस होल्ड वर्क वगैरह के लिए पानी चाहिए वो ईजिली अवेलेबल हो जाएगा। तो सोशली भी आपने इम्पैक्ट लिख दिया। इकोनॉमिकली अगेन आप लिख सकते हैं कि इंडस्ट्रीज़ डेवलप की जा सकती हैं जो कि वाटर, अ, कंज्यूमिंग इंडस्ट्रीज हो जाएं, या फिर, अ, एग्रीकल्चर आप कह सकते हैं कि इंटेंसिव एग्रीकल्चर की जा सकती है। इरिगेशन की अवेलेबिलिटी के बाद हम लोग क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन कर सकते हैं। सो इस तरीके से अगेन आप जो है, अ, लिंक कर सकते हैं चीज़ों को। देखिए कंटेंट आपके पास होता है, कंटेंट में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, but only thing that you need to do here is you have to draw the language of geography, और उसी ज्योग्राफिकल लैंग्वेज को यहाँ पर इंटीग्रेट करते जाना होता है। और अगर कहीं पर आपको मॉडल्स वगैरह दिख जाएं कि क्या मॉडल है क्या है, उसको आप लिंक कर सकते हैं। जैसे कोबर वगैरह की थ्योरी बहुत ईजिली आप यहाँ लिंक कर सकते हैं। ये सब geomorphology and the question is again asking concepts of geomorphology, subsidence वगैरह, अर्थक्वेक वगैरह क्या है, सब यही तो चीज़ें हैं, ठीक है। तो इन सब थ्योरीज को लिंक करते जाइए, तब आपको अच्छा मार्क्स भी मिलेगा और आपका आंसर भी काफ़ी कंप्लीट और ज्योग्राफिकल आंसर लगेगा। क्लियर हो गया। 300 वर्ड का आंसर है, इजीली आप लिख सकते हैं क्योंकि इसमें ऑलरेडी अब देखिए चार चार पॉइंट सबके लिख देंगे तो you have 12 points for this question, और बाकी ऊपर में आपने इंपॉर्टेंस वगैरह तो दिखाई दिया है, तो यहाँ से भी आपका अच्छा खासा कंटेंट प्रिपेयर हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है कि provide a reasoned account on emerging conurbation in India and explain with suitable example the problems associated with it. अब देखिए यहाँ पर क्या है, आपको बताना है कि कनर्बेशन इन इंडिया कौन-कौन सी एरियाज हैं और कुछ एग्जाम्पल्स बताने हैं, प्रॉब्लम्स भी बताने हैं आपको। तो मेन क्वेश्चन है कि कनर्बेशन क्या है, प्रॉब्लम्स क्या है। तो कुछ नहीं, इंट्रोडक्शन आपको स्टार्ट करना है। इंट्रोडक्शन में आप बताएंगे कि what is conurbation, what is conurbation, continuous urbanisation. अब इस कंटिन्यूअस अर्बनाइजेशन को जब भी बताएंगे तो अपना वही पुराना हिसाब लिख बताते हैं। ये सबर्ब, सबर्ब के बाद आपका जो रूर्बन फ्रिंज डेवलप हो जाएगा, इस रूर्बन फ्रिंज के बाद आपका एक तरीके से अर्बन स्प्रॉल डेवलप हो जाएगा और इस अर्बन स्प्रॉल के बेसिस पर अर्बनाइजेशन एंड इस अर्बनाइजेशन के बाद कंटिन्यूअस अर्बनाइजेशन या कनर्बेशन हो जाएगा। तो इसको इसके साथ में कनर्बेशन की डेफिनेशन को इनके साथ में लिंक करिए, दैट्स ऑल, क्लियर। अब देखिए इसकी मेन बॉडी पे चलते हैं। मेन बॉडी क्या करेंगे आप, क्वेश्चन है कि इसके क्या प्रॉस्पेक्ट्स हैं, रीजन अकाउंट बताना है, इमर्जिंग प्रॉस्पेक्ट्स बताना है। तो आप ये बताइए कनर्बेशन की क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं। तो आप यहाँ पर इसकी पॉजिटिव पॉइंट्स यानी कि फ़ायदे वगैरह लिख देंगे। फ़ायदे लिखने के बाद में कहा गया है एग्जाम्पल्स भी बताना है, तो एग्जाम्पल्स आप बता दीजिए क्या करना है। जितने भी जैसे कॉरिडोर्स हैं, मुंबई पुणे हो गया, ठीक है, जितने भी हमारे पास इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स हैं वो सब इसके एग्जाम्पल ही हो गए, ठीक है। रिसेंट में क्या है, डिफेंस कॉरिडोर बनाया गया है, वो भी एग्जाम्पल हो गया इसका, ठीक है। इसके अलावा कोलकाता, दिल्ली, जितने भी जितने भी कॉरिडोर्स हैं बेसिकली वो सारे के सारे एग्जाम्पल ही इसके हो गए हैं, ठीक है। अब आ जाइए अपने मेन मुद्दे पे, जो दूसरा मुद्दा है प्रॉब्लम्स। कनर्बेशन के प्रॉब्लम क्या है? कुछ प्रॉब्लम नहीं है, जितने भी अर्बनाइजेशन के प्रॉब्लम है सारे कनर्बेशन के प्रॉब्लम है। वन बाय वन करके चीज़ों को लिखते जाइए। कंजेशन हो जाएगा, इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन हो जाएगा, फिर इसके बाद से पोल्यूशन लेवल काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा, ठीक है, पीपल का माइग्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, रीजनल डिस्पैरिटी बहुत ज़्यादा आ जाएगी। तो इस तरीके से आप बहुत ईजिली ड्रॉ कर सकते हैं। जितने भी अर्बनाइजेशन के प्रॉब्लम है वो सारे प्रॉब्लम एक्सट्रीम वर्जन में करके कनर्बेशन के प्रॉब्लम बना दीजिए, काम खत्म। So this was easy question, easily you can deal with it. आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सिक्स के सी, ग्रीन टूरिज्म के बारे में है बेसिकली। तो देखिए, explain the relevance of green tourism for sustainable development of mountain environment. अब देखिए कई लोग कंफ्यूज हो सकते हैं कि यार ग्रीन टूरिज्म क्या चीज़ है and how it is different from sustainable tourism. Sustainable tourism, देखिए दोनों में डिफरेंस है। डिफरेंस ये है, सस्टेनेबल टूरिज्म का मतलब होता है कि जिस भी तरीके से आप टूरिज्म कर रहे हैं बस उसमें क्या है कि आप डैमेज ना पहुंचाइए, ठीक है, तो ये जो टूरिज्म है वो आपकी एक तरीके से ग्रीन टूरिज्म भी हो सकती है, या फिर आप, अ, एक तरीके से नेचुरल टूरिज्म भी कर सकते हैं और इसके अलावा कल्चरल टूरिज्म भी कर सकते हैं। तो सस्टेनेबल टूरिज्म जो है वो एक बड़ा टर्म है, जहाँ पर जो भी मॉन्यूमेंट्स हैं या जो भी नेचुरल एलिमेंट्स हैं, जो भी चीज़ें हैं, उसको डैमेज नहीं पहुंचाना ही एक सस्टेनेबल टूरिज्म कहलाता है। ग्रीन टूरिज्म का मतलब होता है कि जहाँ पर आप नेचुरल तरीके, नेचुरल टूरिज्म कर रहे हैं and this is sustainable, sustainable natural tourism को ही आप ग्रीन टूरिज्म कहते हैं। तो अब दोनों में I guess difference clear हो गया होगा कि what exactly is the prime difference between these two things. Clear? अब आ जाइए मेन मुद्दे पे। यहाँ पर इंट्रोडक्शन में आप लिखेंगे क्या चीज़, ग्रीन टूरिज्म का मतलब, जो कि हम लोगों ने अभी डिस्कस किया। तो ग्रीन टूरिज्म क्या है ये बता दीजिए, what it is. ठीक है, अब इसके बाद से एक सेकेंड या तो अब इसके बाद से आ जाइए क्वेश्चन जो बोलता है कि रेलेवेंस। तो यहाँ पर आ जाइए रेलेवेंस पे, रेलेवेंस ऑफ ग्रीन टूरिज्म। अब देखिए ग्रीन टूरिज्म के रेलेवेंस को बताने से पहले फ्लो को मेंटेन करने के लिए काफ़ी ज़रूरी है प्रॉब्लम्स बताना। तो प्रॉब्लम्स ऑफ टूरिज्म को आप एक फ्लो चार्ट बनाएँगे, तभी आपको रेलेवेंस जो है एक तो वो समझ में भी आएगा, पॉइंट्स भी आपको याद आने लगेंगे, और दूसरा एक कंटिन्यूटी मेंटेन हो जाएगी। अब आप फ्लो चार्ट बना करके रेलेवेंस पे आ जाएँगे कि कई सारी चीज़ें हैं, जैसे नेचर इम्पैक्ट नहीं होगा पहली चीज़, इन्वायरमेंट जो है वो बैलेंस बना रहेगा, इकोसिस्टम बैलेंस बना रहेगा। दूसरी चीज़ ग्रीन, जो भी यहाँ पर देखिए प्रॉब्लम्स है वो सारे के सारे सोल्यूशन बदल जाएँगे ग्रीन टूरिज्म में। क्लियर? यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, जो भी मैकेनाइज्ड या जितने भी मैकेनाइज्ड व्हीकल्स वगैरह चलती हैं उसको आप रोक सकते हैं, प्रोहिबिट कर सकते हैं। जो भी लोग यहाँ पर आए उनको आप प्रमोट कर सकते हैं कि जो टूरिज्म टेक्निक आप अपना रहे हैं that should be sustainable and that should be natural. ठीक है, तो ये यहाँ पर जो है पोल्यूशन वगैरह बैन कर सकते हैं, प्लास्टिक वगैरह आप बैन कर सकते हैं। तो ये काम आप कर सकते हैं और इस तरीके से रेलेवेंस भी आपका बनता जाएगा। मतलब जो भी पोल्यूशन के, मतलब जो भी टूरिज्म के प्रॉब्लम्स आप फ्लो चार्ट में दिखाएँगे as part of the solution आप उसको ग्रीन टूरिज्म में एक कन्वर्टेड सोल्यूशन फॉर्म में दिखा सकते हैं। So that will, uh, that will be the answer of this question. यहाँ पर कुछ प्रिंसिपल्स वगैरह के बारे में जो कि ज्योग्राफिकल प्रिंसिपल्स हैं उनको आप डाल सकते हैं। जैसे एक आप डाल सकते हैं प्रिंसिपल ऑफ गाया, ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ गाया के बारे में लिख सकते हैं। जैसे पृथ्वी अर्थ है हमारी और उसमें हमें बैलेंस करके रखने की ज़रूरत है, otherwise it may reflect back in terms of some, um, environmental compensation. इसके अलावा आप इकोसिस्टम इकोसिस्टम बैलेंस के कंसेप्ट को भी आप लिख सकते हैं। तो ये सारे ज्योग्राफिकल प्रिंसिपल्स को यूज़ करेंगे आंसर में, आंसर आपका ऑटोमेटिकली आ जाएगा। 250 वर्ड से ज़्यादा लिखना नहीं है, so you can easily manage with it. Question भी आपका तैयार हो गया और आंसर भी समझ में आ ही गया है क्या चीज़ है, क्लियर हो गया। अब हम लोग जरा आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 7 का ए। यहाँ पर क्या बोलता है, क्वेश्चन है role of inter state migration. दूसरी चीज़ है रीजनल डिस्पैरिटी, यानी कि देखिए आपको माइग्रेशन के कंसेप्ट को लिंक करना है रीजनल डाइवर्सिटी या फिर regional development RDP, regional development programme के साथ में। बहुत इजीली किया जा सकता है, कुछ नहीं करना है। सबसे पहले क्या आपका इंट्रोडक्शन क्या हो जाएगा, आप माइग्रेशन को समझा देंगे, ठीक है, माइग्रेशन को समझा देंगे। और यहाँ पर देखिए माइग्रेशन क्वेश्चन पढ़ करके आपको पता चल रहा है कि रेवेंस्टीन की थ्योरी तो लिखनी ही लिखनी पड़ेगी, रेवेंस्टीन थ्योरी। और इन्होंने जो 10 पॉइंट एजेंडा अपना दिया था उसमें से जो रूरल वाले पॉइंट्स हैं, जहाँ पर इकोनॉमी वाइज बताया गया है, जेंडर वाइज बताया गया है, फिर male migrate more than, uh, female, female migration जो होती है वो शॉर्ट डिस्टेंस की होती है। तो ये सब प्रिंसिपल जो है आप लिख सकते हैं in the format of a flow chart. क्यों? क्योंकि रीजनल डिस्पैरिटी के बारे में हमें आगे लिंक करना है। Now what you will do, you will again define regional disparity, कि रीजनल डिस्पैरिटी क्या होती है। तो रीजनल डिस्पैरिटी को आप जब बताएंगे तो आप बता देंगे कि यहाँ पर जैसे, अ, एक तरीके से पॉपुलेशन इम्बैलेंस हो गया, या फिर मोर माइग्रेशन हो रही है जिसके कारण से एक जगह पर डेंसिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जा रही है, फिर उसके कारण से स्लम प्रॉब्लम, सैनिटेशन प्रॉब्लम, तो कई सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। वो सारा ultimately lead to regional develop disparity. अब इस रीजनल डिस्पैरिटी को इस माइग्रेशन के साथ में आप लिंक कर दीजिए with the help of this Ravenstein theory, आपका आंसर तैयार हो गया। तो कुछ पॉइंट्स होंगे, जैसे कि सबसे पहले आप स्लम्स वगैरह के बारे में, यानी कि हाउसिंग प्रॉब्लम को आप दिखा सकते हैं। क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा करंट आ गया है, बहुत ज़्यादा फ्लो आ गया है पॉपुलेशन का, तो सीधी सी बात है सिटी में एक लिमिटेड जगह ही होती है, उसके बाद जो है वो ओवरफ्लो होना शुरू हो जाएगा। सेकेंड थिंग, यहाँ पर क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट क्राइसिस आ जाएगी, क्योंकि लिमिटेड ही एम्प्लॉयमेंट की ज़रूरत है, तो एम्प्लॉयमेंट क्राइसिस आ जाएगी। सारी चीज़ें आप लिंक कर सकते हैं यहाँ से। तीसरी चीज़, फूड रिसोर्स पर, फूड रिसोर्स पर अगेन जो है एक प्रेशर हो जाएगा, माल्थुसियन थ्योरी वाला कंसेप्ट यहाँ पर लिख देंगे। हेल्थ इश्यूज वगैरह हो जाएंगे, हेल्थ इश्यूज, एजुकेशन वगैरह नहीं हो पाएगा, चाइल्ड जो है वो अगेन डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा। तो multiple things are there, you just have to think about it and relate with it. काम खत्म आपका। इजी क्वेश्चन, ज़्यादा कुछ है भी नहीं। एंड, uh, 300 वर्ड में लिखना है और कंटेंट आपके पास सफिशियंट है, मतलब 10 पॉइंट ऑफ रेवेंस्टीन लिखने में ही आपके कुछ नहीं तो 30 टू 40 वर्ड आपके चले गए माइग्रेशन को डिफाइन करने में। और ये जो पूरा इंट्रोडक्शन और रेवेंस्टीन की थ्योरी है, 100 वर्ड आपका यही ले लिया। इस चीज़ को लिखने में एटलीस्ट आपको कम से कम 125 वर्ड लगेंगे ही लगेंगे, और लिंक करने में आपको कुछ नहीं तो 50 वर्ड लगेगा ही लगेगा। आपका तैयार हो गया आंसर।
So that kind of easy question they are asking. बस क्या है, लिंकिंग आपको करना आना चाहिए, फ्लो चार्ट आपको बनाना आना चाहिए, स्ट्रक्चरिंग आपकी अच्छी होनी चाहिए। क्लियर हो गया। अगर आप किसी केस स्टडीज़ वगैरह को भी डालना चाहें यहाँ पर तो easily you can draw any case study, कोई भी डाल सकते हैं। आप जिस स्टेट के हैं वहाँ पर भी आपके आसपास आपको इस तरीके की चीज़ें बहुत ही ईजिली देखने को मिल जाएंगी। तो ये सारी चीज़ें आप बिल्कुल लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पर। और अगर आपको कोई केस स्टडी, अ, योजना की या कुरुक्षेत्र की या फिर न्यूज़पेपर की कहीं पर मिल जाए तो अगेन वो भी लिख सकते हैं आप, ठीक है। तो ये काम आप ईजिली कर सकते हैं, क्वेश्चन ईजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि give a reason account of high level of pollution in North Indian city as as compare to South Indian cities. कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। अगेन आपको केवल और केवल कंपेयर ये सोचना है कि आप न्यू दिल्ली को कंपेयर कर रहे हैं पुणे के साथ में, क्योंकि दोनों देखिए इंडस्ट्रियल सिटी हैं, दोनों जो है वो बिजनेस सिटीज़ हैं, और दोनों में ही जो होता है पोल्यूशन का लेवल आपको ज़मीन आसमान का अंतर देखने को मिल जाएगा। तो सीधी सी बात है, आप ये कह सकते हैं कई सारे पॉइंट पे आप इन दोनों को कंपेयर कर सकते हैं। सबसे पहले आप कंपेयर कर सकते हैं माइग्रेशन पे, माइग्रेशन ऑफ पीपल, ठीक है। अब आप यहाँ पर ये बता सकते हैं कि जो नॉर्थ इंडिया में नॉर्थ मतलब न्यू दिल्ली है, इसके आसपास में जितने भी एरियाज़ हैं जैसे यूपी, बिहार, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, ठीक है, राजस्थान, झारखंड, तो ये सारे स्टेट का माइग्रेशन हमें न्यू दिल्ली में देखने को मिलता है। जबकि पुणे में क्या होती है, पुणे में क्या है कि ऑलरेडी बहुत सारे एरियाज़ हैं, मतलब कि आसपास के एरियाज़ में बहुत होगा तो केवल और केवल महाराष्ट्र के एरिया या फिर आंध्र प्रदेश के लोग ही केवल और केवल माइग्रेट करते हैं। सेकेंड थिंग, न्यू दिल्ली में या नॉर्थ इंडिया में आप आएंगे तो यहाँ पर जो सी बी डी हैं वो काफ़ी लिमिटेड हैं, जिसके कारण से ये ओवर पॉपुलेटेड हैं, ठीक है, ओवर पॉपुलेटेड। जबकि यहाँ पर सी बी डी बोलिए या फिर प्राइमेट सिटी बोलिए, ठीक है, प्राइमेट सिटी। और जबकि साउथ इंडिया में क्या है, मल्टीपल, मल्टीपल, अ, प्राइमेट सिटीज़ हैं, हर एक एरिया, हर एक, एक तरीके से कह लीजिए प्राइमेट सिटीज़ हैं। तो यहाँ पर जैसे आंध्र प्रदेश में आ जाइए तो चांद, अ, हैदराबाद ही है, फिर उसके बाद से महाराष्ट्र में आ जाइए तो अगेन मुंबई भी है, पुणे भी है, ठीक है। फिर आप तमिलनाडु में आ जाइए तो कोयम्बटूर भी है, मतलब कई सारे हैं, चेन्नई, कोयम्बटूर, वाइजैग, मतलब वाइजैग तो खैर आंध्र प्रदेश में आ गया। So we have multiple primate cities there and that is why people are not migrating in a, uh, long distance basis. ये चीज़ें आप लिख सकते हैं, ठीक है। One second, where it is, okay. So third point आप क्या लिख सकते हैं, थर्ड पॉइंट आप ये लिख सकते हैं economic status, economic status of people. तो यहाँ पर क्या है, काफ़ी ज़्यादा पुअर है। In fact human development index में भी नॉर्थ इंडिया के लोग काफ़ी पीछे आते हैं, तो ये काफ़ी बैकवर्ड है। तो इस वजह से यहाँ पर जो है वो एक तरीके से ज़्यादा पोल्यूशन, ज़्यादा चीज़ें होती हैं, ज़्यादा प्रॉब्लम है, because people are not considering public goods as their goods and that is why obviously there is problem. और जबकि यहाँ पर क्या है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स वगैरह काफ़ी हाई आता है, डेवलप्ड है, लिटरेट है, हेल्थ वाइज काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस है यहाँ पर। फिर आप बता सकते हैं व्हीकल्स को लेकर के यहाँ पर कि व्हीकल्स जो है यहाँ पर मल्टीपल व्हीकल्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या है, कम व्हीकल्स हैं, ठीक है। इंडस्ट्रीज़ के बारे में आप बता सकते हैं कि न्यू दिल्ली में कई तरीके की इंडस्ट्रीज़ वगैरह हो जाती हैं क्यों, बिकॉज यहाँ की क्लाइमेट ऐसी है। जबकि वही साउथ इंडिया में आप आ जाएंगे तो उतनी कुछ खास नहीं है, और ट्रॉपिकल एरिया होने के कारण से कुछ इंडस्ट्रीज़ ऐसी होती हैं जो यहाँ डेवलप ही नहीं हो पाती हैं। नॉर्थ इंडिया में क्या है कि अलग अलग एरिया, जैसे हिमालयन एरिया भी है, टूरिज़्म बहुत ज़्यादा होती है, people are continuously migrating, tourism के बेसिस पे ही आते हैं, लेकिन आते तो हैं ही, तो पोल्यूशन इसलिए अपने आप ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि व्हीकल्स भी उतनी ही ज़्यादा आएंगी। So easily you can draw, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बस आपको सोचना है, लिंक करना है, geography लिखते जानी है इसमें। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, analyse the incentive oriented programme for removing regional imbalance in socio economic development of India. अब देखिए यहाँ पर क्या है, एक है इंसेंटिव ओरिएंटेड प्रोग्राम, दूसरा है रीजनल इम्बैलेंस को दूर करना है एंड सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि इंसेंटिव ओरिएंटेड क्या है, इंसेंटिव ओरिएंटेड प्रोग्राम क्या है, ठीक है। दूसरा रीजनल इम्बैलेंस क्या है, और तीसरी चीज़ है सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ठीक है। अब देखिए यहां पर चीज़ क्या है, people are continuously migrating no doubt, ठीक है, और वो कुछ लिमिटेड एरियाज में ही माइग्रेट करते हैं because of no doubt socio economic prospects, socio economic benefit के कारण से। सोशियो इकोनॉमिक का मतलब क्या होता है, education, health, industries, employment, high wage, ठीक है, ये सारे पॉइंट्स हैं। लेबर, कंजम्पशन, अपॉर्चुनिटी, ठीक है, अपॉर्चुनिटी, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, ठीक है, और बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह तो खैर हमेशा ही होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह ये सब। तो ये पॉइंट आपके हो गए सोशियो इकोनॉमिक बेसिस पे। अब इन सारी चीज़ों को ऑब्वियसली लेने के लिए, इनको बेनिफिट लेने के लिए लोग जो है वो कंटिन्यूअसली माइग्रेट करेंगे। माइग्रेट करने के कारण से there will be regional imbalance, क्योंकि जो करंट है, मतलब current of migration, migration is much more than as compare to counter current of out migration, ठीक है। तो इसके कारण से क्या होगा, अल्टीमेटली रीजनल इम्बैलेंस हो जाएगी। This is regional imbalance.
अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन को वापस से पढ़िए। क्वेश्चन ये कहता है एनालाइज, अब इस प्रोग्राम को हम लॉन्च करेंगे as part of the solution कि ये जो रीजनल इम्बैलेंस की प्रॉब्लम आ रही है, ये जो प्रॉब्लम आ रही है, इसका हमें सोल्यूशन देना है। तो दिस यहाँ पर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है और प्रॉब्लम का ये सोल्यूशन है। अब आप सोल्यूशन के बेसिस पे आप क्या करेंगे, जो यहाँ पर चीज़ें जो गड़बड़ हो रही हैं वही चीज़ आप सोल्यूशन प्रोवाइड करेंगे। यानी कि सबसे पहला, आप जितने भी ये बेनिफिट्स हैं उसको छोटे-छोटे एरियाज में बेनिफिट्स को आप डिस्ट्रीब्यूट करना शुरू कर देंगे। मतलब एक किसी एक जगह पर कंसंट्रेट नहीं होने देंगे, डिस्ट्रीब्यूट करना शुरू कर देंगे। यानी कि जैसे, आ, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर खोल देना या फिर, आ, पी एच सीज वगैरह खोल देना, जैसे दिल्ली में मोहल्ला क्लिनिक वगैरह हो गया है। तो एक तरीके से क्या है, that is the benefit for the local population, जो वहाँ की पॉपुलेशन है उसके लिए एक तरीके से बेनिफिट हो गया है। सो बेनिफिट्स आप डिस्ट्रीब्यूट करना शुरू कर देंगे। दूसरा, जो फ्रीडमैन की थ्योरी है उस पर आप काम करना शुरू कर देंगे और कोर पेरिफेरी मॉडल लगाएँगे ताकि, ताकि इंडस्ट्रीज जो है वो डेवलप करना शुरू कर दें। अब इसके लिए आप कई सारे बेनिफिट्स भी दे सकते हैं। बेनिफिट्स के बेसिस पे जैसे, जैसे कि पी एस यूज़ के दौरान में किया गया था 1991 के दौरान में कि जो भी पी एस यू रूरल एरिया में डेवलप करेगी या फिर वहाँ पर इस्टाब्लिश होगी, उनको लैंड रेंट में या फिर टैक्स में या फिर लाइसेंस वगैरह में, मतलब कई सारी चीज़ों में बेनिफिट्स आप दे सकते हैं। वो सारे बेनिफिट यहाँ पर आप इंटीग्रेट कर सकते हैं। थर्ड थिंग, माइग्रेशन को रोकने के लिए आप अगेन एक माइग्रेशन पॉलिसी बना सकते हैं। ठीक है, तो माइग्रेशन पॉलिसी भी आप बना सकते हैं और इस माइग्रेशन पॉलिसी के बेसिस पर आप इंडस्ट्रीज़ को सेटअप भी कर सकते हैं। सो ये सब क्या हो गई, इंसेंटिव ओरिएंटेड प्रोग्राम। और इस इंसेंटिव ओरिएंटेड प्रोग्राम, अब जैसे क्या है, लोग उसी एरिया में, उस लोकेशन में, उसी रूरल इलाके में रहें, उसके लिए आप उनको एंटरप्रेन्योरशिप और स्किल डेवलपमेंट सिखा सकते हैं। उस एंटरप्रेन्योरशिप और स्किल डेवलपमेंट के बेसिस पर उन्हें फाइनेंशियल हेल्प जैसे कि लोन वगैरह प्रोवाइड करके आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत जो है उन्हें माइग्रेट करने से रोक सकते हैं। So that is again the thing. फिर जो कम्युनिकेशन, अ, एक तरीके से कम्युनिकेशन के जितने भी, अ, इंफ्रास्ट्रक्चर हैं, ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर है, इन सबको आप डेवलप करिए। डेवलप करने के बाद क्या होगा कि आपका जो एरिया है खुद ही वो डेवलप करना शुरू कर देगा। और इस डेवलपमेंट के कारण से वहाँ पर भी ये जितनी भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जितनी भी यहाँ पर सोशियो इकोनॉमिक चीज़ें हैं, वो सारे डेवलप करना शुरू कर देंगी। रूरल इलाके में अपॉर्चुनिटी कॉस्ट दिखाइए तो उस अपॉर्चुनिटी कॉस्ट के बेसिस पर यहाँ पर इंडस्ट्रीज़ भी आएँगी, सेटअप होंगी, चीज़ें डेवलप होंगी। एग्रीकल्चर को हमें डेवलप करना पड़ेगा, उस एग्रीकल्चर के डेवलपमेंट के बेसिस पर जितनी भी फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ हैं वो सारी भी डेवलप होंगी और अल्टीमेटली रीजनल इम्बैलेंस की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। सो इस तरीके से अगर आप इसको ब्रेक करेंगे और ब्रेक करने के बाद जब चीज़ों को लिंक करेंगे, you can easily write any question.
Clear? So this is the thing. और यहाँ पर अगेन आप इंट्रोडक्शन क्या लिखेंगे, जितने भी टर्म ऊपर लिखे गए हैं इनको केवल और केवल आप डिफाइन कर दीजिए, इंट्रोडक्शन आपका तैयार हो गया। इंट्रोडक्शन में क्या होती है, you just have to introduce the question, you just have to एक, एक तरीके से बोलते हैं ना माहौल बना देना, तो माहौल ही आपको बनाना होता है इंट्रोडक्शन में, that is the thing only, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, with special reference to India examine the changes in nature and pattern of international trade, mention major influencing factors. क्या चीज़ें हैं, आपको एक तो पता होना चाहिए कि इंटरनेशनल ट्रेड क्या है। सो इंटरनेशनल ट्रेड के बारे में यानी कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट आपको पता होना चाहिए, पहली चीज़। दूसरा प्रोड्यूसिंग कंट्रीज पता होना चाहिए कि किस कंट्री में क्या प्रोड्यूस होता है, क्लियर। और थोड़ी मोड़ी आपको डब्ल्यू टी ओ नॉर्म वगैरह पता होना चाहिए, दैट्स ऑल, काम खत्म। लिंक क्या करेंगे आप, ये तो सारा का सारा जनरल हो गया, तो आप क्या लिंक करेंगे, यहाँ पर आप ट्रेड थ्योरीज लिंक करेंगे जो geography में होती हैं, ट्रेड थ्योरीज। तो जितने भी लोग एडवांस geography वाले होंगे उनको ट्रेड थ्योरीज के बारे में पता होगा, बाकी आप लोगों ने भी पढ़ा होगा, जैसे कि रिकार्डो की थ्योरी, डेविड रिकार्डो की थ्योरी हो गई, या इसके अलावा Heckscher Ohlin model, Heckscher O H L I N, Heckscher Ohlin model, इन दोनों मॉडल को आप रिलेट कर सकते हैं। ये प्योरली geography, हालांकि इकोनॉमिक्स का मॉडल है, but again this is also applicable in geography. तो इन दोनों को लिंक करके you can easily draw the nature and pattern of international trade, ये लगा सकते हैं। अब यहाँ पर आप एक वर्ल्ड मैप ड्रॉ करिए, वर्ल्ड मैप, और इस वर्ल्ड मैप पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट को दिखाइए कि किस तरीके से इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो रही हैं अलग-अलग चीज़ों की, जैसे प्राइमरी गुड्स की, जैसे फूड हो गया या जितनी भी प्राइमरी गुड्स हैं, सेकेंडरी मैन्युफैक्चर्ड गुड्स की, और फिर सर्विसेज की भी। तो इस तरीके से आप इन चीज़ों को दिखा सकते हैं, आपका आंसर हो जाएगा कंप्लीट फर्स्ट पार्ट का। लेकिन दूसरा है मेजर इन्फ्लुएंसिंग फैक्टर्स। तो मेजर इन्फ्लुएंसिंग फैक्टर्स क्या-क्या आ जाएंगे। अब देखिए कहीं पर भी एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है मार्केट। और ये मार्केट दो तरीके से हो सकता है। एक हो सकता है लेबर मार्केट, कि लेबर की ज़रूरत है, जैसे जितने भी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उनको लेबर मार्केट की ज़रूरत होती है, because they are, they do not have their labour force, और वो भी कम वेज वाली लेबर फोर्स उनके पास नहीं है, क्योंकि सारे स्किल्ड हैं। स्किल्ड रहेंगे तो सीधी सी बात है। अब आज की डेट में लेबर और मिस्त्री में क्या अंतर है, लेबर जो है वो स्किल हो रहा है धीरे धीरे, और जो मिस्त्री है वो स्किल्ड है। तो जो भी अभी आज की डेट में अगर आप मान लेते हैं कि लेबर के, लेबर को किसी को कॉल करिए तो कहेगा लेबर है, पाँच साल बाद वो उसी को फ़ोन करेंगे, कहेंगे नहीं नहीं अब हम मिस्त्री में कन्वर्ट हो गए हैं। तो क्या है, दिस इज़ द थिंग, तो वो स्किल हो गया। तो एक तो लेबर मार्केट की ज़रूरत है और दूसरा प्रोडक्ट्स की मार्केट की ज़रूरत है। तो ये इन्फ्लुएंसिंग फैक्टर है जो कि एक तरीके से आप बोल सकते हैं कि मेजर इन्फ्लुएंसिंग फैक्टर बनता है इंटरनेशनल ट्रेड के लिए। इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर। इसके अलावा ट्रेड पॉलिसीज़ गवर्नमेंट की जो होती हैं, टैक्स पॉलिसीज़ वगैरह जो गवर्नमेंट की होती हैं, तो ये सारी चीज़ें अल्टीमेटली जो होती हैं बन जाती हैं हमारा एक इन्फ्लुएंसिंग फैक्टर। इसके अलावा डिप्लोमेटिक रिलेशंस भी अपने आप में एक इन्फ्लुएंसिंग फैक्टर होता है। सो ये भी इजी क्वेश्चन था और कई सारे यहाँ पर एक्चुअली डिमेंशन है, तो उन सारे डिमेंशन को अगर आप लिखेंगे तो इवन आपको प्रॉब्लम होगी कंटेंट मैनेजमेंट में। कंटेंट आपके पास बहुत रहेगा, केवल आपको मैनेज करना है और मैनेज करने के लिए ऑलरेडी आपको एक स्ट्रक्चर बता दिया गया है कि आप कैसे मैनेज करेंगे। So this is first thing, second step, third step and lastly fourth step. आपका बन गया पूरा आंसर। क्लियर? तो पेपर में डिस्टर्ब नहीं होना है, जब भी आप पेपर देना है डिस्टर्ब मत होइए, आप केवल थिंकिंग करिए, ब्रेन स्टॉर्मिंग करिए, लिंकिंग करिए और आंसर राइटिंग करिए। That is the thing. Second last question of this 2019 का पेपर क्वेश्चन है 8 का बी, कहता है कि describe the altitudinal and spatial geo environmental hazard in the Himalayan area. मुझे लगता है this is the simplest question और इनफैक्ट माजिद हुसैन को बुक को अगर ओपन करेंगे तो आप अगेन इसका आंसर पा जाएँगे। इसमें देखिए ज़्यादा कुछ खास बताने वाली चीज़ नहीं है, इसमें प्रॉब्लम ऑलरेडी आप जान रहे हैं, जितने भी जियो मॉर्फोलॉजिकल प्रॉब्लम्स है वो सारी जियो मॉर्फोलॉजिकल प्रॉब्लम यहाँ पर आप लिख सकते हैं, चाहे वो जियो एनवायरमेंटल हो, चाहे आप एल्टीट्यूडिनल। एल्टीट्यूडिनल मतलब क्या है, हाइट है, हाइट के कारण से जितनी भी प्रॉब्लम्स होंगी वो सारे प्रॉब्लम आप लिख सकते हैं। क्लियर? सो यहाँ पर देखिए ज़्यादा कुछ खास डिस्कशन करने को है नहीं, क्योंकि ऑलरेडी इन सारी चीज़ों को आप जो है लिख सकते हैं and time is again exceeding. So अगर आपको प्रॉब्लम होगी देन बताइएगा, we will discuss it in next lecture. लेकिन this is quite simple question, straight forward question, और ये ऐसी चीज़ है, जियोमॉर्फोलॉजी टॉपिक ऐसा होता है जो सब लोग कंफर्टेबल होते हैं इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, in India is emerging a global power in relation to Indian Ocean realm. ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो हर साल अल्टरनेटिवली या रेगुलरली रिपीट होता है। कुछ नहीं है, इंडियन ओशियन की पॉलिटिक्स है। सो इंडियन ओशियन में जितने भी जियो पॉलिटिकल थिंग्स हैं उनको आपको लिखना है। रिमलैंड की थ्योरी को कोट करते हुए you can easily write this, जैसे डिगो गार्सिया और मालदीव और इतने भी जितने आइलैंड्स हैं इन सब की जो है काफ़ी एक इम्पॉर्टेंट you can say कि डिस्कशन आपको लिखनी है। And this is quite easy thing, easily आप लिख भी सकते हैं, बहुत सिंपल थिंग्स हैं, ठीक है। And this is again past year के क्वेश्चन में कंटिन्यूअसली रिपीट भी हुआ है और आपको इजीली इसके आंसर्स वगैरह भी बुक वगैरह में लिखने को मिल जाते होंगे। So this is all, we have completed our 2019 का पेपर और uh, इस डिस्कशन से उम्मीद है कि आपको uh, एक इनपुट मिला होगा। और इसके अलावा अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है या फिर कोई सजेशन होता है या फिर कोई ऐसा पॉइंट होता है जो आपको लगता है कि we should also integrate in the question, then please suggest us so that वो चीज़ें इंटीग्रेट भी कर सकें, ठीक है। इसके अलावा कुछ लोगों ने क्वेश्चन पूछा हुआ था क्या हम आपके मतलब आंसर सेंड कर सकते हैं। Yes, of course you can send. So send it on recognitionias@gmail.com, we will evaluate you and we will give you the feedback also, ठीक है। बाकी मिलते हैं अपने नेक्स्ट डिस्कशन में। 2018 का paper we will discuss, paper 1 then paper 2। Next video मिलते हैं, till then good bye and thank you so much.